क्या Ethereum mining pool Ethermine अपने मर्ज से पहले स्टेकिंग सर्विस को करेगा लॉन्च? जानने के लिए जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक। तो नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Finstreet पे। बात करें आज की पहली खबर की तो वो जुड़ी है Nexo प्लेटफॉर्म से। जी हाँ, Nexo एलोकेट कर रहा है अनदर डॉलर फिफ्टी मिलियन अपने टोकन बायबैक इनिशिएटिव के लिए। आपको बता दें कि cryptocurrency एक्सचेंज जो Nexo प्लेटफॉर्म है वो अपने टोकन को इतना पसंद करती है कि वो अपने ही टोकन्स को रीपर्चेज कर रही है। जी हाँ, dollar fifty million worth of Nexos वो रीपर्चेज कर रही है, यानी कि फिफ्टी डॉलर फिफ्टी मिलियन का मतलब है almost ten percent of its total market cap वो रीपर्चेज कर रही है। तो cryptocurrency एक्सचेंज Nexo ने अनाउंस किया है अगस्त थर्टी यानी कि कल के दिन को कि वो एलोकेट करेगी डॉलर फिफ्टी मिलियन ताकि वो एग्जीक्यूट कर सके डिस्क्रिशनरी एंड पीरियोडिक बायबैक्स को अपने Nexo टोकन से ओपन मार्केट के बीच। और कंपनी की स्टेटमेंट की अगर बात करें तो उसके अकॉर्डिंग ये सेकंड टाइम होगा जब जो ये एक्सचेंज है वो अपनी मनी को इन्वेस्ट करेगी रीपर्चेजिंग में अपने ही टोकन्स के लिए इस साल, क्योंकि इससे पहले भी एक केस ऐसा हो चुका है। मई में अगर बात की जाए तो फर्स्ट टाइम मई में उन्होंने ये अनाउंसमेंट की थी कि वो डॉलर हंड्रेड मिलियन जो है Nexo टोकन्स वो रिपर्चेज करने वाले हैं एंड अब इस मंथ दोबारा से वो डॉलर फिफ्टी मिलियन रिपर्चेज कर रहे हैं। तो राइट now अगर बात की जाए Nexo की तो इसकी जो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो dollar five eighty one million से भी ज्यादा है कॉइन मार्केट कैप डेटा के अकॉर्डिंग। तो Nexo का जो ट्रेडिंग चार्ट है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कि क्या इसकी आ, कैसे ये चार्ट जो है अपनी एक तरह से आ, जो प्राइस है, प्राइस का फ्लो है वो आपको दिखा रहा है कि कैसे कैसे ट्रेडिंग ऊपर गई और कैसे कैसे नीचे आई। तो ये आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। इसके अलावा हम Crypto Market के प्राइसेस की भी बात करेंगे, जानेंगे कि आज कौन सी करेंसी ट्रेड कर रही है रेड में और कौन सी कर रही है ग्रीन में। तो कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। तो सोलाना डीफाई एक्सचेंज एक्सीडेंटली उसने कर लिया है खुद को damage and dollar six hundred sixty one के हमेशा के लिए लॉकअप हो गए हैं उनके अकाउंट में। किस तरह से कैसे ये दुर्घटना घटी, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। उन्होंने एक स्टेटमेंट में कहा है कि जो भी उन्होंने किया है उसके लिए आप लोग बिल्कुल भी यूजर्स जो है वो रश ना करें, बिल्कुल इधर उधर भागा भागी ना करें कि ऑप्टिफाई जो टीम है वो परमानेंटली अपने ब्लॉकचेन प्रोग्राम को कर चुकी है क्लोज, एक एरर की वजह से, एक गलती की वजह से। तो क्या है ये पूरी घटना जानते हैं। ऑप्टिफाई जो कि सोलाना बेस्ड डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज है, उन्होंने मंडे को ये कहा है कि एक्सीडेंटली उन्होंने शट डाउन कर दिया है अपने प्रोग्राम को एंड उसकी वजह से जो फंड्स है वो इनएसेसिबल हो चुके हैं, वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं। यानी कि अगर अमाउंट की बात की जाए कितना डैमेज हुआ है तो कोई छोटा मोटा डैमेज नहीं, dollar six lakh sixty one thousand worth of U S D C जो थे वो परमानेंटली लॉक्ड हो गए हैं प्रोग्राम के अंदर ही। तो ऑप्टिफाई जो है उनका कहना है कि वो अब जो भी अफेक्टेड यूजर्स हैं जिनको इसमें लॉस हुआ है उनको वो बिल्कुल रिफंड करेंगे एंड फुली रिफंड उनको दिया जाएगा। यानी कि एक सिंगल मिस्टेक डीफाई ने जो की है, डीफाई की तरफ से जो सिंगल मिस्टेक हुई है वो काफी ज्यादा भारी पड़ रही है उनको उसकी वजह से परमानेंटली और बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव रिजल्ट्स उनको देखने को मिल रहे हैं कि जो क्रिएटर्स हैं सोलाना बेस्ड प्रोटोकॉल के, इस वीक उन्होंने अपना काफी ज्यादा डैमेज करवा लिया है इस चीज से, इस एरर की वजह से। तो इसी के साथ उन्होंने एक ट्विटर पर ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि वो अपडेट करेंगे अपने सोलाना प्रोग्राम कोड को ताकि जो डिप्लॉयर हैं वो कोशिश करेंगे ताकि वो अपग्रेड कर सकें ऑप्टिफाई प्रोग्राम को सोलाना मेननेट के अंदर। इसी के साथ जो टीम है वो लिखती है कि उन्होंने एक्सीडेंटली यूज कर लिया सोलाना प्रोग्राम क्लोज की कमांड को, जिसकी वजह से जिसका रिजल्ट ये हुआ कि उनका जो ऑप्टिफाई प्रोग्राम था मेननेट के ऊपर वो अनफॉर्चुनेटली क्लोज हो गया है, बंद हो गया है। तो उसकी वजह से बात यह है कि वो अपने अफेक्टेड यूजर्स को भी रिफंड करने वाले हैं। और ये ट्वीट जो है ये आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि क्या उन्होंने ट्विटर पर कहा है। तो जो ऑप्टिफाई की तरफ से जो पोस्ट जो ट्विटर पर ट्वीट किया गया है उसका आपको एक मैं स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ आपके साथ, वो आप देख रहे हैं। तो इतना ही नहीं, उनका ये भी कहना है, उन्होंने अपने यूजर से अपॉलोजीज मांगते हुए कहा है कि जो यूजर्स उन पर ट्रस्ट करते हैं उनको वो माफीनामा वो उनसे मांग रहे हैं एंड वो कह रहे हैं कि आ, उनकी मिस्टेक्स की वजह से जो भी यूजर्स को अफेक्ट हुआ है वो उनकी भरपाई करेंगे, उनको रिफंड दिया जाएगा। तो इसके अलावा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको न्यूज इंफॉर्मेटिव लग रही हो, यूजफुल लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अगली खबर की तरफ। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट खबर है। तो इस बार Ethereum mining pool Ethermine की तरफ से खबर सामने आई है कि वो अपनी स्टेकिंग सर्विस को लॉन्च करने वाले हैं मर्ज से पहले। तो क्या है ये पूरी खबर, Etherum क्या लॉन्च करने वाला है एंड किस लिए, तो वो भी बात करते हैं। तो यूजर्स जो है वो एबल होंगे इसमें, वो अर्न कर पाएंगे रिवॉर्ड्स को बहुत सारा कम, यानी कि as little as zero point one Ethereum वो रिवॉर्ड जो है वो अर्न कर पाएंगे। लेकिन ये चीज यू एस में बिल्कुल नहीं होने वाली है, बाकी जगह पे ये चीज जो है ये होगी। तो ईथरमाइन जो कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट Etherum माइनिंग पूल है, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो लॉन्च करने वाली है स्टेकिंग पूल सर्विस को अपने यूजर्स के लिए आज के दिन। जी हाँ, इस मर्ज से पहले जैसे ही जो Etherum है वो ट्रांजिट लेने वाला है प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक की तरफ, उससे पहले ये सर्विस जो है ये यूजर्स के लिए लॉन्च कर दी गई है ईथरमाइन की तरफ से। तो ये जो सर्विस है ईथरमाइन स्टेकिंग की, इससे क्या होगा, इससे यूजर्स को परमिट मिल जाएगा, वो कंट्रीब्यूट कर पाएंगे फंड्स को as low as zero point one Ethereum, एक मैसिव पूल ऑफ यूजर की कंट्रीब्यूशन से जो कि कलेक्टिवली स्टेक करेंगे क्रिएट करने के लिए एंड न्यू Etherum को वो अर्न कर पाएंगे। हालांकि ईथरमाइन स्टेकिंग की जो ये सर्विस है ये यूनाइटेड स्टेट्स में अवेलेबल नहीं है फिलहाल के लिए, बाकी जगह पे ये अवेलेबल रहेगी। तो करंटली जो न्यू Etherum है वो क्रिएट किए जाएंगे वाया प्रूफ ऑफ वर्क के। हालांकि अभी इसने ट्रांजिशन नहीं लिया, बाद में ये प्रूफ ऑफ स्टेक में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन फिलहाल ये क्रिएट होगा प्रूफ ऑफ वर्क से, जो कि एक एनर्जी इंटेंसिव प्रोसेस होगा जिसमें जो माइनर्स हैं वो डायरेक्ट कर पाएंगे huge amounts of computer power को, ताकि जो पजल्स हैं, डिफिकल्ट पजल्स हैं, उनको वो सॉल्व कर सके।
इसके अलावा ईथर माइन जो है ये अलाउ करेगा अपने यूजर्स को, वो पूल कर पाएंगे माइनिंग पावर के, अपनी माइनिंग पावर को, जिससे वो जनरेट कर पाएंगे बहुत सारे रिवॉर्ड्स को, लार्जर अवार्ड्स को, जिसमें भी वो इन्वॉल्व होने वाले हैं। तो जो मर्ज है, जैसे कि हमें पता है कि वो अपनी प्रैक्टिस जो है Etherum माइनिंग के लिए वो खत्म करने वाला है और रिप्लेस करने वाला है अपने प्रूफ ऑफ स्टेक मॉडल में, जिसमें जो यूजर्स हैं वो क्रिएट कर पाएंगे एंड अर्न कर पाएंगे मोर Etherum को प्लेज करके large amounts of already existing जो Etherum उनके पास पहले से पड़े होंगे उनको प्लेज करके। और एक बार जब अगर ये मर्ज जो है प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक वाला जो मर्ज है ये हो जाता है तो जो सो कॉल्ड वैलिडेटर्स हैं वो प्लेज करेंगे एटलीस्ट थर्टी टू Etherum को उनको प्लेज करना होगा ताकि वो रिवॉर्ड्स जो है वो अर्न करना स्टार्ट कर सके। तो ये तो थी Etherum की एक न्यू सर्विस जो आज लॉन्च होगी अपने यूजर्स के लिए, जिसमें यूजर्स रिवॉर्ड्स को अर्न कर पाएंगे। तो फाइनली हम बात करते हैं आज के Crypto Market का क्या हाल है। cryptocurrency prices की बात करें तो बिटकॉइन जो है वो बिल्कुल स्टेबल है डॉलर ट्वेंटी थाउजेंड मार्क में। वही लीडो डाओ जो है वो लगातार बिगेस्ट गेनर बना हुआ है। तो क्या कहते हैं आज के Crypto Market, जानते हैं। cryptocurrency का जो प्राइस है आज के दिन यानी अगस्त थर्टी वन का, वो एक क्विक टेक हम इसका लेते हैं तो आज एक बार फिर से ये बिल्कुल स्टेबल ही दिखाई दे रही है। बिटकॉइन, Etherum एंड अदर जो क्रिप्टो प्राइसेस हैं उनमें बहुत ज्यादा ज्यादा जो चेंजेस हैं वो लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में नजर नहीं आए हैं। एकदम से वो स्टेबल लग रही है, यानी कि जहां पे वो खड़ी थी वहीं पे अभी भी स्टिल वहीं पे खड़ी है। तो बिटकॉइन यानी कि बी टी सी जो कि वर्ल्ड की oldest and most valued cryptocurrency है, उसने मैनेज किया अपना बिल्कुल स्टेबल है वो अपने डॉलर ट्वेंटी थाउजेंड की जो रेंज है, जो लेवल है उसके ऊपर वो मैनेज है, बिल्कुल टस से मस नहीं हुआ है वेडनेसडे मॉर्निंग को भी। तो इसके अलावा जो अदर पॉपुलर अल्ट कॉइन्स है जिसमें इंक्लूड है लाइक Etherum का ई टी एच, डोज कॉइन का डोज, solana का सोल एंड रिपल का एक्स आर पी, उन्होंने भी अपने कोई बहुत ज्यादा चेंजेस रजिस्टर नहीं करवाए हैं। बहुत ज्यादा चेंजेस उनमें भी उनके प्राइस में भी देखने को नहीं मिले हैं चौबीस घंटों के बीच। इसके अलावा अगर बात की जाए बहुत ही लेसर नॉन अल्ट कॉइन कहा जाने वाला लीडो डाओ के बारे में, तो ये लगातार बिगेस्ट गेनर आज का बन चुका है। इसका ये सेकंड डे है जब ये गेन में ट्रेड कर रहा है, ग्रीन में ट्रेड कर रहा है। लगातार एक रो इसने क्रिएट कर दिया है इस वीक में, क्योंकि दो दिन लगातार ये ग्रीन ग्रीन में ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। नियरली फोर्टीन परसेंट से ये जो कॉइन है ये ऊपर गया। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें दूसरे कॉइन हीलियम की, यानी कि जो हीलियम टोकन है एच एन टी टोकन, वो भी आज का जो है वो बिगेस्ट लूजर बन चुका है। तो बात करें वेल नॉन कॉइन्स की जिनको जो अच्छे खासे जाने जाते हैं, बी बिटकॉइन एंड Etherum, लगभग उन्होंने आठ परसेंट लॉस्ट जो है प्राइसेस में वो किया है एंड नाइन परसेंट का लॉस्ट इन दोनों कॉइन्स में देखा गया है रिस्पेक्टिवली। और जो बची हुई मार्केट है वो भी आज डाउन में गई है, यानी कि लगभग जीरो पॉइंट फाइव से फाइव परसेंट तक जो मार्केट है वो डाउन गई है। तो जो बिगेस्ट हिट मिला है आज का वो मिला है हीलियम को, जिसने लगभग ग्यारह परसेंट का लॉस अपना करवाया है। ग्यारह परसेंट से ये जो टोकन है ये नीचे गिरा है और सिर्फ एक ही दिन में इतना ज्यादा लॉस इस, इस टोकन की जो देखने को मिला है।
तो इस तरह की जो हाई फ्लक्चुएशंस है वो एक्सपेक्ट नहीं की जा रही थी एंड ऐसा लगता है कि जो बचा हुआ वीक है वो ऐसा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत ज्यादा बियर मार्केट से भरा होगा, बियरिशनेस से भरा होगा ग्लोबल Crypto Market जो है। इस पैटर्न के बेस पे अगर हम एस्टिमेशन लगाएं, बात की जाए तो, क्योंकि जहां पे जो बियर मार्केट है मिड वीक में वो यूजुअली लास्ट कर रहा है टिल the weekend तक। तो ऐसा देखा जा रहा है कि अभी तक जिस तरह से जो प्राइसेस रहे हैं आगे भी मार्केट में ऐसी बियरिशनेस देखने को मिल सकती है इस वीक में। लेकिन क्योंकि Crypto Market वोलाटाइल है तो कुछ भी हो सकता है। तो डेली Crypto Market में क्या होने वाला है उसके लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल Finstreet के साथ। तो आपके इस आ, को लेकर, इन सारी न्यूज को लेकर क्या आपके पॉइंट ऑफ व्यू है नीचे comment section में जरूर शेयर करें। एंड आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो क्रिप्टो से रिलेटेड तो वो भी आप comment section में पूछ सकते हो। मैं आ, उसका जवाब जो है कल की crypto news में देने वाली हूँ। एंड इतना ही नहीं, जिसका भी क्वेश्चन का मैं आंसर करूंगी उसका नेम भी मैं मेंशन करने वाली हूँ। So don't forget to ask your question in comment section. तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay tuned until next update.